हेलो दोस्तों, welcome to our channel Learn With Revant. दोस्तों, यदि आप गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के बारे में इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं या उनके पे स्केल, उनके प्रमोशंस या गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे job profile of senior train clerk. मेरे पास एक वीडियो आया था कि सर Train Clerk होते हैं उनकी जॉब प्रोफाइल के बारे में आपने बताया, अब इनका जो PROMOTION होता है Senior Train Clerk बनते हैं तो इसके जॉब प्रोफाइल या सैलरी के बारे में आप हमें बताएं। तो इसलिए मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो इसमें आज हम जॉब प्रोफाइल डिस्कस करेंगे Senior TNC की, Senior Train Clerk की। तो पहले पॉइंट में हम जानेंगे रिक्रूटमेंट प्रोसेस या नियुक्ति प्रक्रिया, कैसे रिक्रूट होते हैं, कैसे नियुक्त होते हैं। सेकंड पॉइंट में हम जानेंगे Work प्रोफाइल या कार्यशैली, इनका काम क्या होता है। थर्ड पॉइंट में हम PROMOTION या पदोन्नति की बात करेंगे, इनका PROMOTION कितने टाइम बाद होता है और प्रमोट होकर क्या बनते हैं। फोर्थ पॉइंट में हम सैलरी या तनख्वाह डिस्कस करेंगे कि इनकी सैलरी या पे स्केल्स क्या होते हैं। तो पहला पॉइंट है रिक्रूटमेंट प्रोसेस या नियुक्ति प्रक्रिया। रेलवे में Senior Train Clerk की सीधी भर्ती नहीं होती। एज you know, railway में सिर्फ Train Clerk की भर्ती होती है, Senior Train Clerk की सीधी भर्ती डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं होता है। मतलब किसी व्यक्ति को Senior Train Clerk बनना है तो वो बाय PROMOTION, Train Clerk से PROMOTION पाके ही Senior Train Clerk या Senior TNC बन सकता है। Train Clerk PROMOTION सीनियरिटी के तहत Senior Train Clerk बनते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, जो Train Clerk होते हैं, टीएनसी होते हैं, जिसके बारे में मैंने पिछला वीडियो बनाया था, वही प्रमोट होकर सीनियरिटी के according senior TNC senior train clerk बनते हैं। Train Clerk बनने के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड ए थ्री चाहिए। जो मेडिकल स्टैंडर्ड होते हैं रेलवे के, उसके अकॉर्डिंग ए थ्री स्टैंडर्ड होना चाहिए Train Clerk या टीएनसी बनने के लिए, और तभी आप Senior TNC बन पाएंगे। सेकेंड पॉइंट में हम Work प्रोफाइल या कार्यशैली की बात करेंगे। Senior Train Clerk का कार्य ट्रेन के डिब्बों को गिनना और ट्रेन के डिब्बों की स्थिति का चार्ट प्रिपेयर करना होता है। Senior Train Clerk का काम भी लगभग Train Clerk जैसा ही होता है। तो उनको जो ट्रेन होते हैं या वैगन होते हैं उसके व्हीकल्स हैं, उसकी लोकेशन या फिर उन्हें काउंट करने का काम होता है। Senior TNC का कार्य गाड़ी की पोजीशन, व्हीकल गाइडेंस का चार्ट रेलवे कार्यालयों में सर्कुलेट करना व ऑनलाइन अपलोड करना भी होता है। Senior Train Clerk जो होते हैं, Senior TNC जो होते हैं, वो ये भी देखते हैं कि गाड़ी की पोजीशन कहाँ है, इंजन कहाँ पे लगा हुआ है, पेंट्री कार कहाँ पे, स्लीपर की बोगीज कहाँ पे, तो ये पोजीशन की और गाइडेंस चार्ट है वो बनाने का काम भी इन्हीं का होता है। Senior TNC को रेलवे स्टेशन, डिविजनल ऑफिस या जोनल हेडक्वार्टर में पदस्थापित किया जा सकता है। तो इनका ट्रांसफर कहीं भी हो सकता है, नॉर्मल रेलवे स्टेशन पर भी हो सकता है, डिविजनल ऑफिस भी हो सकते हैं जहाँ डिवीजन होते हैं, या फिर जोनल जो हेडक्वार्टर होते हैं जहाँ पे जोन होता है उसका हेडक्वार्टर होता है। वैसे वेस्टर्न रेलवे का जोन जैसे बॉम्बे है या चर्च गेट आप कहते हैं, और एनडब्ल्यूआर का जो जोन है वो जयपुर है, तो वैसे ही जोनल हेडक्वार्टर पर भी इनकी पोस्टिंग या ट्रांसफर हो सकते हैं। थर्ड पॉइंट में हम PROMOTION या पदोन्नति की बात करेंगे। Senior Train Clerk या Senior TNC छः से चौदह साल की सेवा के बाद chief train clerk, chief TNC बन जाते हैं। तो जो सर्विस है वो छः से चौदह साल की होता है, इसके बीच में इनका PROMOTION हो जाता है। Promotion according to the vacancies होता है। वैकेंसीज आगे चीफ टीएनसी की कितनी खाली है या कौन से कैटेगरी की वैकेंसीज है, जनरल की कितनी, एससी की कितनी, एसटी की कितनी, उस हिसाब से इनका PROMOTION होता है। तो लगभग छः से चौदह साल का टाइम लगता है, उस बीच में इनका PROMOTION हो जाता है, ये प्रमोट होकर चीफ टीएनसी बन जाते हैं।
अब फोर्थ पॉइंट में हम सैलरी या तनख्वाह के बारे में जानेंगे। भारत के सभी रेलवे कर्मचारियों का मूल वेतन बराबर होता है। As you know Indian railway का एम्प्लॉय कहीं भी पोस्टेड है तो उसकी जो बेसिक पे रहेगी वो सेम रहेगी, अलाउंसेस में डिफरेंस आ सकता है। मैट्रिक्स लेवल एल फोर रहेगा सेवन सीपीसी के according L four. Grade pay चौबीस सौ, ग्रेड पे का वैसे कोई रिलेवेंस नहीं है, लेकिन ग्रेड पे अपन अलाउंसेस को डिटरमाइन करने के लिए यूज़ करते हैं, या एक व्यक्ति का अपन देख सकते हैं ग्रेड कौन सा है, तो ग्रेड को डिटरमाइन करने के लिए या उसका लेवल को डिटरमाइन करने के लिए हम ग्रेड पे को आज भी कंसिडर करते हैं। लेकिन ग्रेड पे सेवन्थ पे कमीशन के बाद सैलरी में इंक्लूड नहीं होता है, तो वैसे डायरेक्टली इसका कोई रिलेवेंस नहीं है। तो चौबीस सौ ग्रेड पे होता है और एल फोर इनका मैट्रिक्स लेवल होता है। और जो बेसिक पे होती है वो होती है पच्चीस हज़ार पाँच सौ, twenty five thousand five hundred rupees इनकी बेसिक पे या मूल वेतन होता है। डीए या डीएनएस अलाउंस या महंगाई भत्ता होता है नौ हज़ार छः सौ नब्बे रुपये। हमने थर्टी एट परसेंट कंसिडर किया है, अभी डीए थर्टी एट परसेंट हो जाएगा, दो तीन महीने में इसका अनाउंसमेंट आप गवर्नमेंट के ऑफिशियल नोटिफिकेशन से पता आपको चल जाएगा। टीपीटीए या ट्रांसपोर्ट अलाउंस होगा दो हज़ार चार सौ बारह रुपये। ये भी सिटी पे डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग हायर टीपीटीए सिटीज़ में है या लोअर टीपीटीए सिटीज़ के अंदर है। फिर एचआरए या हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा, हमने 18 परसेंट कंसिडर किया है, तो बेसिक पे का 18 परसेंट करीब करीब पैंतालीस सौ नब्बे रुपये इन्हें एचआरए मिलेगा। यदि ये क्वार्टर में रह रहे हैं, गवर्नमेंट अकोमोडेशन इन्होंने ले रखा है, तो उस केस में एचआरए पेबल नहीं होगा। और यदि ये प्राइवेट कहीं प्लेस में रह रहे हैं, किराए से रेंट से रह रहे हैं या खुद का मकान है, तो पैंतालीस सौ नब्बे रुपये इन्हें एचआरए हाउस रेंट अलाउंस मिलेगा। ग्रॉस सैलरी रहेगी करीब करीब बयालीस हज़ार दो सौ रुपये। ये सकल वेतन है, इसमें कुछ डिडक्शन से कटौतियाँ होगी जो हम आगे जानेंगे। डिडक्शंस होंगे अड़तीस सौ रुपये के, थर्टी एट हंड्रेड रुपये की, थ्री थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ की डिडक्शंस कटौतियाँ होगी। फिर हमारे पास नेट सैलरी आती है, तो हम देख लेते हैं डिडक्शंस या कटौतियाँ कौन कौन सी होती हैं। एनपीएस नेशनल पेंशन स्कीम या नेशनल पेंशन सिस्टम जिसे कहते हैं, इसमें करीब करीब पैंतीस सौ रुपये कंट्रीब्यूट करेंगे और पैंतीस सौ रुपये ही गवर्नमेंट इनके बिहाफ पे कंट्रीब्यूट करेगी। और प्रोफेशनल टैक्स रहेगा two hundred rupees, two hundred rupees professional tax या two hundred fifty rupees professional tax देना पड़ता है जिस भी स्टेट में आप पोस्टेड हैं, तो ये वेरी कर सकता है। फिर railway employees insurance scheme group C की जो रहती है उसमें थर्टी रुपीज़ आपको कंट्रीब्यूट करने पड़ते हैं हर मंथ, मंथली रहता है ये। फिर इनकम टैक्स, जैसा कि ये इनकम है बयालीस हज़ार दो सौ रुपये ग्रॉस सैलरी, तो ये इनकम टैक्सेबल नहीं है, तो इनकम टैक्स देने की कोई आवश्यकता नहीं रहेगी, तो ये टैक्सेबल ब्रैकेट में नहीं है तो इनकम टैक्स नहीं कटेगा। और जो नेट सैलरी बनेगी एक Senior Train Clerk की, वो करीब करीब बनेगी thirty eight thousand four hundred rupees, अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये एक Senior TNC की नेट सैलरी बनेगी। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.